नमस्कार एजुकेटर्स, स्वागत है आपका हमारी आज की एक नई वीडियो में। आज मैं आपको क्या बताने वाला हूं मैं बताता हूं। देखिए, आप हमारी वीडियोस में अक्सर यहाँ पे एक GIF देखते हो, जी I F, GIF, जो भी कुछ उसे कहते हैं, और मैं आपको बताऊंगा कि वो कैसे बनाते हैं। एक मिनट, मैं तो शायद सिर्फ आपको बता सकता हूँ, लेकिन हमारे पास एक ऐसा बंदा है जो आपको बता भी सकता है, दिखा भी सकता है, समझा भी सकता है। आज की वीडियो में हम बुला लेते हैं हमारे एडिटर जीतू जी को।
तो हाय एवरीवन, मेरा नाम है जितेंद्र और मैं पिछले पाँच सालों से मैं एज ए एनिमेटर और वीडियो एडिटर काम कर रहा हूँ इस फील्ड में। और इस दौरान मैंने काफ़ी एडुकेटर और क्रिएटर्स की हेल्प करी है उनका कंटेंट ग्रो करने में। तो आज हम सीखेंगे यूट्यूब के बेसिक एनिमेशन, जैसे GIF हो गया, हमारा स्ट्रिप हो गया, आउटरो, इंट्रो, उनको कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं और उनका इम्पोर्टेंस क्या होता है वीडियो में। तो ये मेरा पहला वीडियो है आप लोगों के साथ, तो आज स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली आपने कई वीडियोस में देखा होगा कि बीच बीच में कुछ animated GIF आ रही होती है, जैसे Like, Share, Subscribe और कुछ अगर अब मैं बात करूँ कुछ प्रोडक्ट इन्फॉर्मेटिव के रिलेटेड कुछ बैनर आ रहा होता है एनिमेटेड, तो वो एक तरीके से GIF होता है। और अगर मैं आपको आसान भाषा में समझाऊँ कि GIF क्या होता है, तो बेसिकली अभी जो नीचे आप लोग देख रहे हो ना, वो भी एक GIF ही है। तो कई बार आपने सोचा होगा कि ये GIF बनते कैसे हैं, उनका इंपॉर्टेंस क्या होती है, तो आज हम वीडियो में यही जानने वाले हैं। तो पहले हम जानते हैं कि इस GIF का इंपॉर्टेंस क्या है आपके वीडियोस में। तो let's go. तो देखिए कि हम ये GIF और स्ट्रिप इसलिए प्लेस करते हैं क्योंकि ये हमारे लिए एज ए सी टी ए काम करता है, कॉल टू एक्शन। जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे कोई GIF एनिमेशन यहाँ पे प्लेस करा है तो it means कि हम आपसे कुछ इनपुट चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैंने यहाँ पे Like से Subscribe वाला GIF प्लेस करा है तो हम चाहते हैं कि आप हमारे वीडियोस को Like करें, Share करें, Subscribe करें। और अनदर वे, अगर आपने किसी कोर्स का बैनर नीचे लगाया है तो आप चाहोगे कि आपकी ऑडियंस से जाके गो थ्रू करें, उस कंटेंट को देखें और परचेस करें। तो ये काम होता है हमारे GIF और एक स्ट्रिप का जो कि हम नीचे प्लेस करते हैं। तो चलिए अब फिर हम जानते हैं कि हम इसे कैसे बना सकते हैं। तो जैसे कि हमने GIF का इम्पोर्टेंस जाना, उसी प्रकार हम जानेंगे कि इसे कैसे बना सकते हैं। तो बेसिकली हम इसे दो प्रकार से बना सकते हैं। एक तो विथ कैरेक्टर, तो नीचे आप जैसे देख पा रहे होंगे सुमित का एक एनिमेशन आ रहा होगा, तो वो विथ कैरेक्टर है, मतलब उसमें एक इन्फॉर्मेशन भी है कि लाइक्स करिए, Share करिए और Subscribe करिए। साथ ही में सुमित उसकी तरफ पॉइंट आउट कर रहे हैं, जिससे कि ऑडियंस का ध्यान उसकी तरफ जाएगा ही जाएगा। और सेकंड, अगर आप चाहते हैं कि विथ कैरेक्टर हमें नहीं करना है तो आप Stock Footage के साथ भी कर सकते हैं। तो पहले हम जानते हैं कि विथ कैरेक्टर आपको कैसे करना है। तो मैं कर रहा हूँ अपने कन्वीनियंस के हिसाब से Adobe After Effect software use. आप इनमें से कोई भी एक सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं अपने एनिमेशन के लिए। तो लेट्स गो स्टार्ट।
तो GIF एनिमेशन का इम्पोर्टेंस जानने के बाद हम जानते हैं कि हम इसे कैसे बना सकते हैं। तो चलिए हमारे सॉफ्टवेयर में। तो मैं यूज कर रहा हूँ अडोबी का आफ्टर इफेक्ट। आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से कोई भी सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियसली बताया। तो जैसा कि मैं, जैसे कि हम सॉफ्टवेयर में देख पा रहे हैं कि हमने हमारा कैरेक्टर पहले से शूट कर रखा है, जो कि एक green screen पे शूट हुआ हुआ है। अगर आप जानना चाहते हैं कि green screen पे आप अपना कंटेंट कैसे शूट कर सकते हैं, तो आई बटन में एक लिंक आ रहा होगा वीडियो का, जिसे जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें आपको पता लगेगा कि आपको green screen पे शूट करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना है और आप कैसे अपने कंटेंट को बेटरली शूट कर सकते हैं। ठीक है, तो हमने हमारा कैरेक्टर यानी कैरेक्टर यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है, जो कि green screen के साथ है। तो पहले तो हमें इसका green screen रिमूव करना रहेगा। तो अगर मैं अडोबी आफ्टर इफेक्ट की बात करूँ तो अडोबी आफ्टर इफेक्ट में इफेक्ट्स में जाके एक इफेक्ट आता है की लाइट करके। तो अगर मैं बात करूँ अडोबी प्रीमियर प्रो की, तो अडोबी प्रीमियर प्रो में एक अल्ट्रा की करके एक इफेक्ट आता है, जिससे कि आप अपना green screen रिमूव कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास काफ़ी कंटेंट क्रिएटर, काफ़ी एडुकेटर्स का एक, एक सवाल ये भी होता है कि हमारे पास अडोबी के लाइसेंस नहीं है, अडोबी के सॉफ्टवेयर नहीं है, तो क्या ऐसे कोई सॉफ्टवेयर है जिनमें हम एडिटिंग भी कर सकते हैं और ये सब एनिमेशन वगैरह भी हम डाल सके? जी हाँ, तो अगर जैसे कि आप डाविंची यूज़ कर रहे हो या फिर अगर आप यूज़ कर रहे हो फिल्मोरा, तो ये सॉफ्टवेयर भी आपको अलाउ करते हैं green screen रिमूव करना, वीडियो एडिटिंग करना और एनिमेशन करना। और अगर आप जानना चाहते हैं कि फिल्मोरा में आप कैसे एडिटिंग कर सकते हैं, कैसे एनिमेशन डाल सकते हैं, तो हमने हमने इस पर भी एक वीडियो बनाया है, जो कि आई बटन में उसका लिंक आ रहा होगा, आप उसे प्ले करके देख सकते हैं। उसमें आप जानोगे ए टू जेड कि आप कैसे वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं बैक टू अपने स्क्रीन पे, जिसमें हम जानेंगे कि हमने हमारा कैरेक्टर तो हमने इंपोर्ट कर लिया, तो उसके बाद हमें क्या करना है। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, हमने हमारा कैरेक्टर इंपोर्ट कर लिया है और हमारा कैरेक्टर पॉइंट आउट कर रहा है नीचे की ओर, तो it means कि वहाँ पे कुछ एनिमेशन आना है। तो हम ये GIF बना रहे हैं Like, Share और Subscribe वाले बटन के लिए, जो कि हमारा एनिमेशन बीच बीच में वीडियो में आएगा। तो एक छोटा सा एनिमेशन हम यहाँ पे बना लेते हैं। तो मैं एक रेक्टेंगल यहाँ पे ले रहा हूँ। रेक्टेंगल में हमारी वो सारी इन्फॉर्मेशन आएगी जो कि हम ऑडियंस को दिखाना चाह रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल ले लिया है। साथ ही में मैं यहाँ पे एक सर्कल ले रहा हूँ। सर्कल में हम हमारा लोगो प्लेस करेंगे ताकि ऑडियंस को समझ में आए कि ये पर्टिकुलर उसी चैनल से रिलेटेड ये GIF है। ठीक है, तो हमने ले लिया यहाँ पे लोगो। अब इस सर्कल में हमारा लोगो प्लेस होगा और उसके ऊपर एक आउटलाइन आएगी। तो आउटलाइन में अभी के लिए से हमारा कलर थीम रहता है मोस्टली ब्लू, तो मैं यहाँ पे ब्लू ले रहा ले ले रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे यहाँ पे ले ले रहा हूँ ब्लू कलर का रेक्टेंगल। मैं चाहिए नहीं, फिल नहीं चाहिए, हमारा रेक्टेंगल रेडी है। अब मैं इसमें हमारा लोगो प्लेस कर दे रहा हूँ।
तो मैं भी अगर आपके शुरुआत में आपके लिए काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है तो मैं इसका आसान तरीका भी आपको बताने वाला हूँ कि आप एनिमेशन कैसे आप ईजीएस्ट वे में कर सकते हैं, जो कि हमारा सेकेंडरी पार्ट था कि हम Stock Footage से कैसे चीज़ें आसान बना सकते हैं। तो जो जिनके पास एडिटर्स है, जो ये सब एडिट खुद करता है, जिनको प्रीमियर प्रो आफ्टर इफेक्ट आता है, तो उनको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होगी कि मैं क्या करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ से मैं शेप वन जो कि हमने पहले सर्कल बनाया था विदाउट आउटलाइन में, वहाँ पे ये ये लोगो प्लेस कर रहा हूँ। तो ये आप देख पा रहे होंगे ये लोगो सर्कल के अंदर आ चुका है। ठीक है, ये लोगो आ गया और हमने यहाँ पे हमारे चैनल का नाम है classplus, तो यहीं पे मोस्टली जैसे कि मैंने बताया कि हम ब्लू कलर हमारा थीम है, तो हम ब्लू कलर यहाँ पे यूज कर ले रहे हैं। तो ये ब्लू कलर मैंने यहाँ पे ले लिया है और इसको मैं कर दे रहा हूँ बोल्ड। तो मैं इस प्रोसेस को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दे रहा हूँ ताकि आपका भी टाइम सेव हो, आपको समझ में तो आ ही रहा होगा कि मैं बेसिकली क्या बनाना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो इस प्रोसेस को मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हुए ये एनिमेशन बना लेता हूँ, तब तक आप, आपको भी क्या बनाना है बेसिकली वो सोच लीजिए। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हमने एक एनिमेशन पूरा रेडी कर लिया है जिसमें Like का बटन आ रहा है, डिसलाइक का बटन आ रहा है, साथ ही में Subscribe आ रहा है और अपना बेल आइकन आ रहा है। तो वीडियो में पहले Like करके बंदा Subscribe की तरफ जा रहा है, साथ ही में वो बेल आइकन पर भी क्लिक कर रहा है। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा विथ कैरेक्टर। तो अब इसमें मैं इसका green screen रिमूव कर लेता हूँ। तो बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ green screen आपको वहीं जाके आपको रिमूव करनी है जिस वीडियो में आप इसे प्लेस करना चाहते हो, क्योंकि अगर आप यहाँ पे green screen, जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से green screen में रिमूव कर देता हूँ, तो इसे आप बाकी वीडियो में यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसके पीछे एक पर्टिकुलर बैकग्राउंड आ जाएगा। और अगर इसे विदाउट बैकग्राउंड आप रिमूव करते हैं तो उसकी फाइल काफ़ी हैवी होगी, जो कि आप अपने आपकी वीडियो को काफ़ी हैवी बना देगा सॉफ्टवेयर में। तो आप इसे as a green screen he export कर लीजिए, जिस वीडियो में प्लेस करना चाहते हैं उस वीडियो में जाके प्लेस कर दीजिए। फॉर एग्जांपल जैसे कि अब मैं यहीं पे एक वीडियो प्लेस कर लेता हूँ, तो इसको मैं पहले छोटा करके जहाँ भी मुझे लगाना है वहाँ लगा दे रहा हूँ, और एक नॉर्मल सा वीडियो कोई भी मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ जो भी मेरे स्क्रीन में होगा तो उसके हिसाब से। तो हमने वीडियो इंपोर्ट कर लिया है, ये हमारे सुमित सर का ही एक वीडियो है। तो हमने यहाँ पे देखा आपने कि हमने green screen रिमूव करके इससे इस GIF को बड़े ही ईजीएस्ट वे में यहाँ पे प्लेस कर दिया है, जिससे कि हमारा कंटेंट भी यहाँ पे प्लेस हो गया और हमारा वीडियो जो है वो चले जा रहा है। अगर मैं यहाँ पे इसका green screen नहीं हटाता तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये आता कि इसके पीछे एक बैकग्राउंड आ रहा होता। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं इसका green screen अगर रिमूव करके आपको बताऊँ अभी तो ये ग्रीन में, बट ये यहाँ पे अगर किसी पर्टिकुलर बैकग्राउंड में आपने एक्सपोर्ट करा होता तो ये पूरा यहाँ पर पूरा बैकग्राउंड आ रहा होता, तो काफ़ी गंदा सा आपको लगता। बट आपने green screen में ही इसे इम्पोर्ट एक्सपोर्ट कर लिया, साथ ही में यहाँ आके सॉफ्टवेयर में आपने इसको हटा दिया। तो I hope कि आपको इस ट्रिक समझ में आई होगी कि आप इसे कैसे बना सकते हैं विद कैरेक्टर। और मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया है, तो मैं आपको ईजीएस्ट वे भी बता देता हूँ कि आप इसे कैसे बना सकते हैं विदाउट कैरेक्टर। अगर कैरेक्टर अगर आपको बनाना हो तो आप विदाउट कैरेक्टर भी इसे बना सकते हो, क्योंकि आपको अगर लग रहा है कि नहीं ये काफ़ी टाइम टेकिंग है, तो मैं आपको विदाउट कैरेक्टर और ईजीएस्ट वे में बता देता हूँ कि आप Stock Footage से भी इसे कैसे बना सकते हैं। तो चलिए अब हम सीखते हैं कि Stock Footage से आप इसे कैसे बना सकते हैं। तो दूसरा हमारा तरीका है सबसे ईजीएस्ट और सबसे सिंपल तरीका, जिसमें आप क्या करते हो कि आप वाई टी से ही पर्टिकुलर किसी green screen video को डाउनलोड कर लेते हो और उसे अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। इनिशियली काफ़ी क्रिएटर्स ये चीज़ इंप्लीमेंट करते हैं अपने वीडियो में, तो मैं आपको वो भी करके बता देता हूँ कि आप उसे कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो सिंपली मैं जैसे कि मैं यहाँ पे यूट्यूब अपना ऑन कर रहा हूँ, तो हम जैसे कि यूट्यूब पे आ चुके हैं, तो हम मैं यहाँ पे डालता हूँ कि Like Share Subscribe वाला green screen. ठीक है, तो like share subscribe green screen no copyright मैंने यहाँ पे डाला। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि Like Share Subscribe वाले ग्रीन काफ़ी सारे green screen हमारे सामने आ गए हैं। आ, ये काफ़ी सारे क्रिएटर्स द्वारा बनाया हुआ होता है, जिसमें आप उनकी परमिशन के हिसाब से आप अपनी वीडियो में इसे यूज़ कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल जैसे कि आ, मैं जाता हूँ तो मैं ये वाला एनिमेशन चूज़ कर रहा हूँ। बेसिकली आपको अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी एनिमेशन आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं नॉर्मली इसे किसी भी पर्टिकुलर से डाउनलोड कर लेता हूँ, यूट्यूब वीडियो डाउनलोड से, डाउनलोडर से। मैंने इसे डाउनलोड, हमारा वीडियो डाउनलोड हो रहा है, तो ये डाउनलोड हो चुका है। इसके साथ मैं इसे अपने सॉफ्टवेयर में इंपोर्ट कर लेता हूँ। अब मैंने इंपोर्ट कर लिया। बेसिकली आपने देखा जो मैंने प्रीवियसली आपको एक रीज़न दिया था कि green screen में ही आप एक्सपोर्ट करें, उसका एक रीज़न ये भी है, जैसे कि ये भी हमारे पास green screen में ही आ रहा है, तो हम इसे कहीं भी प्लेस कर सकते हैं, कैसे भी हम इसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो हम इसका green screen हटा लेते हैं। हमें अब वही सिंपल जिस मेथड से हमने हटाया था green screen, हमने इसका green screen हटा लिया और इसे अपने वीडियो में प्लेस कर दिया। तो आप अपने इसका अकॉर्डिंग इसकी स्पीड बढ़ाना है तो आप इसे इसकी स्क्रीन बढ़ा सकते हैं, जैसे आपको यूटिलाइज़ करना है अपने इस कंटेंट को आप वैसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो देखा आपने कितना आसान था इन चीज़ों को बनाना और प्लेस करना अपने वीडियोस में। सो बेसिकली मैंने आपको दो तरीके बताए थे, विथ पहला विथ कैरेक्टर और सेकेंडरी आप नॉर्मल Stock Footages वाई टी से डाउनलोड करके अपने वीडियोस में यूटिलाइज कर सकते हो। तो इनिशियली आप सेकंड वाले ऑप्शन के साथ जा सकते हो, जिसमें आप Stock Footage से अपने वीडियोस में ये GIF और एनिमेशन बना सकते हो। और सेकेंडरी अगर आपको अपने कस्टमाइज और ब्रांड आइडेंटिटी के साथ ये सारी चीज़ें अपने वीडियोस में लगानी है तो आप फ़र्स्ट वाले ऑप्शन के साथ जा सकते हो, जिसमें आप पर्टिकुलर सारी चीज़ें कस्टमाइजली अपने वीडियो में बनाएंगे। इसके अलावा भी अगर आपको Like से Subscribe वाली चीज़ों के अलावा भी आपको कुछ एनिमेटेड अपना GIF बना के डालना है तो वो सारी चीज़ें भी आप ऐसे आप इन्हें बना सकते हो। I hope कि आपको ये video पसंद आया होगा, काफ़ी कुछ नया आपने इस video में सीखा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ, जिसमें हम सीखेंगे कि इंट्रो और आउटरो स्क्रीन का क्या रोल रहता है और हम इसे कैसे बना सकते हैं। तब तक आप अपना कंटेंट बनाते रहिए।
अरे वाह, मजा ही आ गया जीतू भाई की मास्टर क्लास में। दोस्तों मुझे तो आइडिया ही नहीं था कि GIFs का इतना इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारी video में। I hope कि आपको भी बहुत मजा आया होगा। अब बस आप हमारी video को Like कीजिए, Share कीजिए, कमेंट करके बताइए कि जीतू भाई से आप क्या-क्या और सीखना चाहते हैं। बस मैं मिलूंगा आपसे अगली video में, बाकी सब फर्स्ट क्लास है।